इसी सोच पर चलते हुए केंद्र सरकार भी देश के सामने उपस्तिक दस्यों को पुरानी चुनोतियों को सुल जाने के लिए प्रयास कर रही है साथियों बिते कुछ समय से देश में और युवाओं में बहुत चर्चा है Citizenship Amendment Act की ये एक क्या है इसे लाना क्यों जरूरी था युवाओं के मन में बहुत से सवाल बाती बाती लोगों के द्वारा बर दिये गए हैं बहुत से नौजवान जागरूग है लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो अब भी इस भ्रह्म के शिकार हुए हैं अफ़ाओं के शिकार हुए हैं ऐसे हर युवा को समझाना भी हम सब का दाईत्व हैं और उसे संतिष्ट करना भी हम सब की ही जिम्मेदारी हैं और इसलिए आज राष्ट्रिय युवा दिवस पर मैं फिर से देश के नौजवानों को पश्चिम मंगाल के नौजवानों को नौर्थ इसके नौजवानों को आज इस पवित्र धर्ती से और युवाओं के बीच खड़ा हो करके जरूर कुछ कहना चाहता हूं साथियों ऐसा नहीं है कि देश की नागरिक्ता देने के लिए भारत सरकार ने रात और रात कोई नया कानून बना दिया है हम सबको पता होना चाहिए कि दूसरे देश से किसी भी धर्म का कोई भी व्यक्ति जो भारत में आस्था रखता है भारत के समिधान को मानता है भारत की नागरिक्ता ले सकता है कोई दुविदा नहीं है इसमें मैं फिर कहूंगा Citizenship Act नागरिक्ता छिन लेने का नहीं ये नागरिक्ता देने का कानून है और Citizenship Amendment Act उस कानून में सिर्फ एक संशोधन है कि ये संशोधन ये amendment क्या है हमने बडलाव ये किया है कि भारत की नागरिक्ता लेने की सहुलियत और बढ़ा दी है ये सहुलियत किसके लिए बढ़ाई है उन लोगों के लिए जिन पर बटवारे के बाद बने पाकिस्तान में उनकी धार्मिक आस्था की बज़र से अत्याचार हुआ जुल्म हुआ जीना मुश्किल हो गया बेहन बेटियों की इज्जत असुरचित हो गई जीवन जीना ही एक सवाल या निसान बन गया अनेक संकटों से ये जीवन ही घिर गया साथियों स्वतंत्रता के बाद पुच्य महत्मा गांती से लेकर तबके बड़े-बड़े दिग्गर जिनेताओं का यही कहना था कि भारत को ऐसे लोगों को नागरिक्ता देनी चाहिए जिन पर उनके धर्म की वज़े से पाकिस्तान में अत्याचार किया जा रहा है अब मैं आप से पूछता हूँ मुझे बताई एक ऐसे शरनार्थियों को हमने मरने के लिए वापिस बेजना चाहिए क्या क्या हमारी जिम्मेवारी है इक नहीं है उनको हमें बराबरी में हमारा नागरिक बनाना चाहिए कि नहीं बनाना चाहिए अगर वो कानून के साथ बंदनों के साथ रहता है सुक्चेन की जिन्गी जोता है तो हमें संतोस होगा कि नहीं होगा ये काम पवित्र है कि नहीं है हमें करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए औरों की बनाई के लिए काम करना अच्छा है कि बुरा है अगर मोदी जी ये करते हैं तो आपका साथ है ना आपका साथ है ना हाथ उपर उठा करके बताईए साथ है ना हाथ उपर को उठा करके बताईए साथ है ना हमारी सरकार ने देश को स्वतंत्रता दिलाने वाले महान सपुतों की इच्छा काही हमने सिरफ पालन किया है जो महत्मा गांधी कहके गए उस काम को हमने किया है जी और सिटिजन्सिट एमेंड्मेंट एक में हम नागरिक्ता देही रहे हैं किसी की भी किसी की भी नागरिक्ता छिन नहीं रहे है इसके अलावा आज भी किसी भी धर्म का व्यक्ति भगवान में मानता हो ना मानता हो जो व्यक्ति भारत के सम्विधान को मानता है वो ताए प्रक्रियाओं के तहट भारत की नागरिक्ता ले सकता है यह आपको साब साब समझ आया कि नहीं आया समझ गए ना जो छोटे छोटे विज्जारति हैं वो भी समझ गए ना जो आप समझ रहे हैं ना वो राजनीती खेल खेलने वाले समझने को त्यार नहीं है बेबी समझदार है लेकिन समझना चाहते नहीं है आप समझदार भी है और देश का भला चाहने वाले युवा नवजवान भी है और हाँ जहां तक नौर्थिस के नाज्यों की सवाल है हमारा गर्व है हमारा नौर्थिस हमारा गर्व है नौर्थिस के राज्यों की संस्कृति वहां की परंप्रा वहां की डेमोग्राफी वहां की रिति रिवाज वहां की रहन सेन वहां का खान पान वहां की डेमोग्राफी इस पर इस कानुन केस में जो सुधार किया गया है कि इसका कोई विप्रुत प्रभाव उन पर न पड़े इसका भी प्रावधान केंद्र सरकार ने किया है साथियों इतनी स्पस्टता के बावजूद कुछ लोग अपने राजनीतिक कारणों से सिटिजन्सिप एमेंट्मेंट एक को लेकर लगातार भ्रम फैला रहे हैं मुझे खुशी है कि आज का युवाही ऐसे लोगों का भ्रम भी दूर कर रहा है और तो और पाकिस्तान में जिस तरह दूसरे धर्मों के लोगों प्रत्याचार होता है उसे लेकर भी दुनिया भर में आवाज हमारा युवाही उठा रहा है उसे लेकर बाच्स के लिएध के लुवाश्वाशन क कि अजिए सब्सक्राचारी के लेई प्रकारी का युवाश्या है